तो अब मैं दाल लाँ इसके अंदर ये लोटा ये रेख सकते हो ये लोटा आगया इसके वीच में अब दाल को अब स्कार वल्कम टू मैं न्यू व्लोग आप सब लोग ठीक होंगे दोस्तो मैं भी एकदम मस्त मैं पावन जोशी गंगली हाट दुगए आगर चे तो दोस्तों आज मैं बलोग की सुराथ अभी सुबह के टाइम से कर रहा हूं और अपने ही घर से कर रहा हूं और आजके मौसम तो इकदम कड़क मौसम यहां तो सबसे पहले आज आज आपको मौसम के दर्शन कराएं अपक्ट में हो एकदम मवसम और चारू तरभ कोरा चाया है और हरे भरे पेड़ दिख रहे हैं च्यूंकि हम हरे हरे भरे भोणimize प।र काले मिने थोड़े होगे तो और अभी मै जा रहा हूं खेत में क्या कहूं या दोस्तों बहुत परिसान हो गया हूं यह घर रहके और यहां पर आपको दिखी रहा होगा है दन्याओ अभी बताते हैं इसके बारे में पुरी जानकारी और यहां पर गाई बात दी हमें और धुआ भी लगाया है साथ में यह जो कारोबा जो गुरु पुछेड़नी भड़ी जाली लेयो मम्मी की बास ऐसी अकल है दुआ लगा रखाया कहीं आग लगेगी तो इसमें गाय की पूंच जलेगी तो अब मैं दन्याव रख रहा हूं कंदे में क्यांकि आप बोने हैं मास पापा का खुलिया स्कुल तो पापा चले गए इसकुल में तो अब बारिश भी हो गई है अच्छी खासी तो आप मास बोने की बारी आगी बैल तो कहीं मिलनी रहे हैं तो क्या बोलते हैं आप खुदी मास बोने पढ़े हैं अब खुद को बैल बनना पड़ेगा यार क्या करूं बहुत मजबूरी हो गई मिल ले कर रहे क है कि अबसे हैं अब दोस्तो अभी मिल पहुंच गाउं इस खreated में और अभी पहला है अब काउदमा का अन्मा ऑं ऑ जिसमें और इस में बोरे हैं हैं पमा मास अब क्या करें मजबूरिया करना पड़े गाया कुछ तो घर रहे के तो अब सबसे पहले दालते हैं इसमें दन्या उसके बाद आगी की कारवाई फिर की जाएगी तो कहीं बैल नहीं मिलने बैलों का बड़ा दुख हो गया तो इसका रहना आप खुदी दन्या दालना पड़ कर दन्याव नहीं दाला तो टाइम से खेट ऐसे बंच ही रह जाएंगे मदला बंच पड़ जाएंगे खेट और क्या कहें पिर मौसम तो आपने देखी लिया आज का मिलते आपको थोड़ी देर बाद अगया दगड़ियों की करूं या बहुत परिशान है कि यह चौध है पड़ो इसके हो कोई नहीं है खेट में खीचने के लिए अम आपने जाले अगर और रखे तो वह एकटा कर रही है क्या करें मजबूरी का ना महत्मा गादी होता है ना इसी को कहते हैं इतना तो दाली दिया मैंने करीबान बहुत लंबा बड़ा चोड़ा खेट है यह परे तो में जगह है यहां पर सबसे पहले धूप आती है और सबसे लाष्ट में धूप जाती है यहां पर तो मिलते आभी आपको थोड़ी देर बाद तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूं एक खेट में से दन्याव जालके क्योंकि अब बारिज भी आने लग गगे तो फिर मैंने अभी तो मेरे को यहां पर कुछ देखने के लिए मिलिया इतनी अच्छा हमको से खा रही है बारिश होई कि एक पेड़ आ गया रोट में और रोट होगी हमारी बलॉक तो इतनी बारिश होगी कि रात और रात यह पेड़ भी नीचे गिर आप लोग देख सकते हो और रोट पुरी बलॉक हो गया यहां पर क्या होगा अब हमारी गाड़ी कैसे आएगी आर उपर दोका हो गया हमारे साथ तो अभी मैं पहुंच गया हूँ घर में मार्केट से और बंदर कैसा करें तो अब बारिश भी रुक गई है और हल्की खुल की धूब भी आने लग गई है तो अब यक खेत में तो डाल न रह गया अब उस्म मार्च बोने है तो अभी मैं जा रहा हूँ है मार्क गई हूआ हाँ अभी मैं जा रहा हूंगा। दिक्कत होजाईगी इससे वूला अबी फटा फट की आता हूं हमारी तो दूस्तो अभी मैं माच दने लगाव भूग देशक्यो तो दूस्तो अभी मैं दने लगाव भूग देशक्यो अभी मैं अभी मैं अभी मैं यही है अभी मैं दन्याव दालने का फाइदा अब क्योंकि पेड़ की टैनी भी हीड ली है अभा चल लिए तो कहीं फॉन गिरेगा तो अब मिलते हैं भी आपको आदा खेट वो के तो दोस्तो आप लोग देख सकते हैं अभी मैंने पूरे खेट में दाल लिया दन्याव और अब जाता हूं घर को और आज तो मम्मी का भी ब्रत है मम्मी का ब्रत पूर्णिमा का तो अब मेरे को घर जाके खुदी खाना भी बनाना है आज हमारे गाउं की जितनी महले हैं सब खेट में हैं के आज सुबह तक लगाता बारिष्थी तो अब मुड़ू और माधूर सारते हैं ना दूर दूर बोटे हैं ईयसा है रुपाइए वैसे ही एक तरफ से वही समझो तो अभी सब लोग खेट में हैं तो अब क्या है आप करते काम तो अभी मेरा काम भी हो गया है बुरा बनाना पड़ेगा आप लोगं को भी दिखाया जाएगा कैसे बनाते हो जो लोग भी अकेले रहता है ना उसके लिए बहुत बढ़िया इसकी में डाल बनाने की कहां दो दो बरतंद होने बाग कूकर में डाल पका उसके बाद दूंगा रो फिर चांवल चड़ा हो जो अकेला पर दूंग को एक बच्च के सोल मिनट हो गए अभी तक कुछ नहीं है कम मेरा खाना बनेगा कम मैं खाऊंगा और दाल रखे हैं चांवल एक ही में डाल के फिर मेरे को जाना है मम्मी लोगं को चाह देने के लिए क्योंकि मम्मी भी खेत में है और बरत भी हुआ फिर आज मम और भूग भी बहुत तेज लगने लग गई आप लोग देख सकते हो मैंने आग जला के कुकर रख दी मैंने का आगी जला लेते हैं और मेरे हाथ में अभी तुमार तो अभी मैंने तेल दाल लिया तो आप लोग देख लो जो अकेले ना उसके लिए बेस्ट है एक खाना बना बहुत चीतूल है तो मैंने अभी वार डालन चैम यह देख भी लैग कि अपु सब्सेन unanimous लूँर में दालें दाल रखें तो इसमें दाल के दाल हमता हो झाल सब्सक्राइब मार्च मिर्स दाल دें मांगे दिला इसमें उमना है आप लोग देख सकते हो यह लोटा है और अपने इसाब से पानी लगाना हुआ जितना चाउल लगाना हुआ तो आप मैं इसको दालूँगा कुकर के अंदर आप लोग भी देखे रहना कैसे मैं ने बताई जिया जो अकेले रहते है उसके लिए सबसे बेस्ट है ऐसा खाना ब मैं ने उसके बाट म हुआ मैं गर्हां और तो अगेप्स कहां मैं आप बड़ता हुआ तो आप हमलोब की फिर नहीं तो आप रखा लीक करना दो देखे में अब भी आतो ते जाद्सिए m लिख से ने इसके लेट यह तो हम द्ला देखना के ने ल सकता देस ड्र 위 गित लीद चारू तब बराबर में कर दिया। जो दाल हैं इसमें एक तरफ एक खटा करी थी। इस दाल भी खटा हो गई है। और अब क्या करना है आपको आपको अब तेल डाल दे नहां है कायमें लोटे में, जाउल में, तो भूद बराबर तेल दाल देना है। जितना भी पकेगा चाय वो लोटे से उपर आ जाएगा पर तब भी चावल डाल में नहीं गिरेगा दोस्तो अभी मैंने चावल में चावल में तेल डाल दाल लिया और जो पानी दाल जान पर जाल या अपने याग रिप साइट रिख के डाल और चांवल तयार है तो आप लोग देख सकते हो मेरा चांवल बनके तयार हो गया है और दाल में पानी सुग्यास है दाल पकी नहीं है तो चांवल तो पक गया अब मैं इस लोटे को निकाल लूँगा यह तो सौट वीदी तो मैंने आपको बताई दिया अगर आप लोग ऐसा करना चाहोगे जो अके लिए रहता है कमेंट में जरूर बताना तो आप लोग देख सकते हो मेरा चांवल बनके तयार हो गया है और दाल में पानी सुग्यास है दाल पकी नहीं है तो चांवल तो पक गया अब मैं इस लोटे को निकाल लूँगा यह तो शौट वीदी तो मैंने आपको बताई दिया अगर आप लोग ऐसा करना चाहोगे जो अके लिए रहता है कमेंट में जरूर बताना तो अगर आपको आथ की वीडियो पसंद आयोगी तो लाइक कमेंट सेयर सब्सक्राइब जरूर करना धन्यवात नमस्कार तब तक के लिए बाई बाई